नमस्कार रागगिरी वीकेंड इंटर्व्यू सीरीज में आप सभी का स्वागत है इस अफते हमारे मेहमान है शेहनाई के विश्व विख्यात कलाकार लोकेश आनन जी दो हिस्सों की बाच्चीत आप देख चुके हैं आज इस इंटर्व्यू का तीसरा हिस्सा आपके शेहनाई पकड़ने में बिस्मिल्ला खां साब की जो प्रसिद्धी थी या जो उनको प्यार मिला जो उनको शोहरत मिली क्या उसका भी कुछ योगदान था प्रसिर में जो नernियुकेश नख्रम चाहन मिला है और जो लोग चाहते हैं कि हम झाभजा आप उस पूरा योगदान चतना भी उंगदान थी लेकिन पर हम लोग दिल्ली में उसमें जो रिकॉर्ड चलते हैं लेकिन उसमें टी सीरीज का प्रणित निताल जी का एक रिकॉर्ड आया था बहुत अच्छा वह हम रेगुलर सुना करते हैं लेकिन अगर मेरी बात करेंगे तो उसमें जब हम उस समय बुरुजी के शीखने जायता थे जिसे कि आपने का कि रुजान तैसे आगे हुआ और तो वह साउंड जो था जो हम पहले सीखते गए थे और जो हम बहां सीखते थे वह तो एक मन में यह तकती कि नहीं यही तोनल यही हमें सीखना है और इसा हुआ करता था जो हम आपाश्वाणी के शुमनी कि हम उनकी पार्टी में एंटर पार्टी होती है उसके अंदर नाम लेक्वाए जाता है तो इन दिन जुरुच्ण पंडीश इनकाल जीने बुला कि तो अपना नाम दे दो उसमें तो हमने आपा रहा दूरदर्शन का समय दूरदर्शन की रिकॉर्डिंग वही में लेका फोर वो सब मतलब ऐसा लगता था कि कहां आगे हम लोग वह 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 उप्षारन था कि नहीं हमना भी दूरदर्शन में बजाना है फिर विदेश जब गुरुजी जाते थे तो उसमें सूट के स्यार ह हो रहे होते थे तो लगता सा कि गुरुजी जा रहे है विदेश का हम भी जा पाएंगे कभी तो उसके लिए हमें और आगे कुछ करना है और अच्छा बजाना है तो यही कुछ हमने अपने गुरुप देख करके सीखा और वो जो हमारी चाहत ही कि हम रीडियो में बजाएं तो यही है जो हमें और हमें का और सभी प्लेयर को आगे लेकर करके जाता है यही सब कुछ सीखना भी चाहिए जो नहीं सीखने वाले है अच्छा आपको कभी आशिरवाद मिला बिश्मिला खान साब के सामने बैठके बजाने का या कभी उन्होंने आकर तारीफ की कभी मौ नहीं कि उस समय तो सिर्फ उस्ताजी उस्ताजी हुआ करते थे सब जगा लेकिन हां ऐसा जरूर मैंने कई लोगों के सुना है कि उस समय पर क्योंकि मैं काफी चोटा हुआ करता था और बजाय करता था तो उनके सामने भी एक सवाल आया कि आप शनाई के भविश्य को कैसे सब्सक्राइब और कुछ लोग बजा रहे हैं के नहीं बजा रहे हैं कि उसमें सबी कि वने नाम लिया गया और या नाम नहीं लिया गया तो मेरे बारे में बातके वी गई तो इसा कभी समय नहीं है कि उनके सामने मुझे बजाने का अश्रवाद आप तक पहुंचा ही अगर उन्होंने कहा कि हाँ शैनाई के भविश्य को सुरक्षित रखने वाले कुछ कलाकार जो हैं अगर आपका जिक्र भी किया उन्होंने तो वह एक तरीके से आपके लिए आशिरवादी था एक बहुत टक्नीकी कहलें या मेरे मन की जिग्यासा कहलें लोकेश जी आप सीखते हैं या माल लेते हैं आप सीखते हैं बासुरी अब मुझे पता है कि गाई की यंग बचते हैं इन इंस्ट्रूमेंट्स में और बाकी सब चीज़ें लेकिन आपके गुरू जो हैं वो वोकलिस्ट हैं दुनिया के सबसे महान वोकलिस्ट में गिने जाते हैं तो क्या यह कैसे संबह हो पाता है मतलब क्या ऐसा नहीं होता कि शहनाई सीखनी है तो शहनाई वाले के पास ही जाएं या बासुरी सीखना है तो बासुरी वाले के पास ही जाएं सितार सीखना है तो सितार वाले के पास ही जाएं ऐसा कैसे होता है कि इंस्ट्रूमेंट नहीं है वो लेकिन गुरू जो है वोकलिस्ट है जी यह जबी संबह हो पाता है कि पहले आ है वही आपको बताएंगे इस सब कुछ की कैसे सुंक मारना है कैसे उसको टिंगक घांत करना है एक से क्यों करना है या अगर सीजन की विजे सै उतर गई है तो उसको बैंड करना अंबर को यह सब टेचनिकलिस जो होती है यह आपको जो उस बादे के पारंदत गुरू हैं वही सिखा सकते हैं कि पहीं लोग ऐसे हैं गाइकिन बढ़ दसका है यह मंने है लेकिन इसका एक अपना अलग भी है कि इसकी बंदीशन जो है यह स्वाधा बादन है जहां तक मैंने एश्पिरेस्श किया है वो बिल्कुल इप्डम अलग उसका दाना बजाना है तो मुझे कहीं कमी खर्टी थी चीज की कि मैं जो दाना है उसको परतक कुछी तरीके से उसकी बंदिश के बोल बाट और वो सब उस तरीके से मैं बजाओ तो यही इच्छा मेरे मंद में रही होगी यही इसी से कुछ इश्वरिय और बशा होगा लोग कहते हैं यह मुझे आज तक नहीं पता लगा कि क्या है लोग इस बात को बोलते हैं कि शहनाई का जो टेक्निक से मेरा बिलकुल और उसे डिस्टर्ट है और वो सिर्फी पर ऐसे है कि मैं कोशिश करता हूं कि वो उस घराने की दायती या उस घराने के जो तरीका है उस को मैंटेन करके चलें लोकेश जी बस आखरी सवाल पूछें आपसे उससे पहले एक बार फिर गुजारिश करेंगे कि कोई एक चीज जो आप के दिल के करीब हो वो हमें और सुनाईए जी मैं आपको सबसे पहले जब मैं गया तो गुरू जी ने ये पूछा कि कूशा कि कुछ गिने चुने तो मारूविया के बंदिश मुझे घुरू जी में बढ़ाई थी वह मैं आपके सामने पर सब्सक्रता हूं मारूविया में मारूविया में आपके सामने तो गुरूँ जी में कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोימा । कर दो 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 कर कर दो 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 कर हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कहते हैं कर दो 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 कर कर दो कर दो तो मारू विहाग के इस पंदिश के बाद आखरी सवाल जो मेरा है वो ये कि फिल्मों में भी आपको जुड़ने का मौका मिला और जुड़ने का मौका जिस कलाकार के साथ मिला उसका भी पुरी दुनिया लोहा मानती है यानि एर रह्मान साब वो एक्सपीरेंस कैसा था आप रहा है इसके लिए कुकि शास्त्रिय संगीत बजाना और कमर्शल बजाना दोनों इस अलग अलग विरा हैं बिलकुल बिलकुल तो तो मेरा कुछ ऐसा रहा कि मैं जल्दी पिकप कर लेता हूं इश्वर की कृपा से या कुछ है तो स्टूडियोज में जब भी जाता हूं तो लोग मिज़ेक्टर्स मुझे बहुत पसंद करता है तो ऐसी कुछ-कुछ फ़बर होते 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 रहमान साब के पास और और सबके काम जो होते हैं तो मुझे अवसर और आते रहें आप देश दुनिया में जो शहनाई की गूंज है उसको ऐसे ही फैलाते रहें इसकी जो महक है उसको बिखेरते रहें बहुत-बहुत धन्यवाद लोकेश जी आपने समय निकाला और बहुत धेर सारी शुपकामना है को ही रागगिरी की तरफ से बहुत-बहुत धन्यवाद सिविंद्र जी आपका और रागगिरी के शुताव को भी मेरा बहुत-बहुत पनुश्या आता